चिंदवाड़ा में आयुजद बाब बागिश्वर महराज की तीन दिवसी ये कथा का समापन हो गया कथा के समापन में पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ मंच पर पहुचे और उन्होंने पंडित धिरंद्र कृष्ण शास्ति से कहा कि महराज जी आप ये मत सोचेगा कि एक चिंदवाड़ा आकर आपने मुझसे चुटकारा पा लिया है भविश्य में भी आप मुझसे चुटकारा नहीं पा सकते हैं आपको बारवाज चिंदवाड़ा आना पड़ेगा पूर्मुख्यमंत्री कमलनाथ ने कहा कि महराज जी मेरे और आपके संबंध हनुमान जी के स संबंध है ये तो संबंध होते हैं वहां आत्माय होती है आपको बारवाज चिंदवाड़ा आना पड़ेगा आप बहुत सारी जगा कता करने जाएंगे मगरrict आको चिंदवाड़ा जैसी जगा कहीं नहीं मिलें कमलनाथ ने जिस अंदाज में ये बात कही उसे देख वहां मौझूद लोग ताली बजाने लगे इसी दोरान कमलाद ने कहा कि मैं हिंदू हूँ और मैं बड़े गर्व से कहता हूँ कि मैं हिंदू हूँ हम सभी धर्मों का सम्मान करते हैं महाराज जी अब मत सोचिएगा कि आपने मेरे से चुटकारा पा लिया यह चुटकारा आपने नहीं पाया है और भविश्य में भी आप मेरे से चुटकारा नहीं पापाएंगे संबंद होते हैं बहुत सारे संबंद होते हैं दोस्ती का संबंद होता है रिष्टे का संबंद होता है तरह तरह के संबंद होते हैं पर महराजी और मेरा संबंद हनुमान जी का संबंद है हनुमान जी का संबंद है और ये संबंद जो है ये आत्मे संबंद है ये हमारा संबंद है तो महराज जी छुटकारा निपा पहेंगे आप मुझे मैंने ये सब यहां गवा बैठे हैं 40 साल प्रयास किया मेरे ऊपर कोई उगली नहीं उठा सकता सही बात है 40 साल में कोई उगली नहीं उठा सकता और पर आपको छिनवाडा जैसे जगल कभी नहीं मिलेगी ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ आप देख रहे हैं दखल लियो